कितनी तरक्की कर ली भारत ने, कितना बदल गया भारत देश और कितना हो गया विकास। ये सवाल आज इसलिए गूंज रहे हैं क्योंकि देश में GYANVAPI मुद्दा सबसे ज्यादा उठ रहा है। GYANVAPI मस्जिद में शिवलिंग होने का दावा किया जा रहा है। हर चैनल, हर टीवी, अखबार यही दिखा रहा है कि इसके अलावा और कुछ खबर ही नहीं बची। जब बाबरी का मुद्दा उठा था तो बड़े-बड़े नेताओं ने, दिग्गज नेताओं ने यह बयान दिया था कि इस मुद्दे से जब बाहर निकलेंगे तभी ये देश तरक्की की ओर बढ़ेगा। मुसलमान आज हिंदुओं की आस्था को समझें, उनकी आस्था का सम्मान करें और अपना दावा छोड़ दें और बड़ा दिल दिखाएं। अब मुझे ये बात समझ नहीं आ रही कि आखिर कितना बड़ा दिल दिखाएं। ये बात केवल बाबरी तक सीमित नहीं हो गई है, GYANVAPI पे आ गई है, जामा मस्जिद पे आ गई है और ना जाने कितनी मस्जिदें हैं जिन पर आ गई हैं। अब हाल ही में मामला उठा है उज्जैन की एक मस्जिद का। अब आप गिनते गिनते थक जाएंगे कि आप कितनी मस्जिद का दावा कर रहे थे। और जो नेता ये कह रहे थे कि मुस्लिम बड़ा दिल दिखाएं और हिंदुओं की भावना को समझें और उनका सम्मान करें और अपना दावा छोड़ें, अब बात उठी है दावे छोड़ने की तो हर मस्जिद को लेके अब दावा छोड़ना होगा। ना जाने कितनी मस्जिदों की खुदाई शुरू होगी और ये देश ऐसे ही मामलों में आगे बढ़ता रहेगा। जब से मामला उठा है तब से आखिर कितनी तरक्की कर ली ये मैं आपको बताता हूं। पेट्रोल डीजल के रेट आप देख ही रहे हैं, तेल दाल चावल कितने महंगे हो गए हैं, सब में बढ़ोतरी हो रही है। खाने पीने से लेके सामान तक, ट्रैवल तक हर चीज महंगी हो गई है। रेलवे की नौकरी थी, हजारों पद उसमें खाली थे, सरकार ने वो खत्म कर दिए हैं, जबकि 2 करोड़ नौकरी हर साल देने का वादा था और ये सरकार 2 लाख नौकरी नहीं दे पा रही है। और ये बात करते हैं तरक्की की। जब से अयोध्या का मामला उठा है तब से एक के बाद एक मामले उठते आए हैं। कोरोना काल से देश कितनी तरक्की पर है ये आप भी देख रहे होंगे। जीडीपी लगातार गिरती जा रही है, कर्ज बढ़ता जा रहा है। ये मुद्दे आपके लिए जरूरी कितने हैं आप ये समझिए। क्या आपको मंदिर मस्जिद चाहिए या आपको स्कूल, शिक्षा, स्वास्थ्य, देश की तरक्की चाहिए? ये सवाल है देश के हर नागरिक से कि आखिर उन्हें चाहिए क्या। तमाम मीडिया चैनल, अखबार ये सब आपको दिखा रहा है कि GYANVAPI में शिवलिंग मिला। आखिर शिवलिंग मिलने से क्या हो जाएगा? क्या देश के इतिहास खोजने से क्या हो जाएगा? क्या देश बदल जाएगा? विकास मिल जाएगा? नौकरी मिल जाएगी? डिजिटल इंडिया बन जाएगा? क्या हो जाएगा? आपको उससे कितना फायदा होगा आप ये सोचिए कि आपको शिक्षा मिल जाएगी, रोजगार मिल जाएगा, पैसा मिल जाएगा, स्वास्थ्य अच्छा मिल जाएगा, सुविधाएं अच्छी मिल जाएंगी, महंगाई कम हो जाएगी। ये सब मुद्दे सोचने चाहिए। मध्य प्रदेश में तीन आदिवासियों की गला रेत कर हत्या कर दी गई है और वो किसी टीवी चैनल अखबार के लिए वो BADI KHABAR नहीं है, BADI KHABAR है शिवलिंग की। आदिवासियों की गला रेत कर हत्या करी है तीन लोगों की, जो अपने आप में एक हिला देने वाली खबर है, लेकिन उसको कितना महत्व दिया जा रहा है ये आप सोच लो। मैं आपको बता दूं कि अभी तक वाराणसी का मुद्दा उठ रहा था, वो अब कहां कहां चला है मैं आपको बता दूं। अब हिंदू महासभा के अध्यक्ष स्वामी चक्रपाणि ने दावा कर दिया है कि जामा मस्जिद के नीचे भी हिंदू देवी देवताओं की मूर्ति है। और आगे सुनिए, उज्जैन के महामंडलेश्वर ने उज्जैन की दानी गेट पर बनी मस्जिद में प्राचीन शिव मंदिर होने की बात कही है और उन्होंने भी इसे खुदवाने की मांग कर डाली है। एक के बाद एक मस्जिद खुदवाते रहिए, इतिहास खोजते रहिए, नीचे शिवलिंग निकालते रहिए, उससे देश आगे बढ़ जाएगा, देश तरक्की कर लेगा, आपको नौकरी मिल जाएगी और ये देश विकसित हो जाएगा। मैं आपको और नेताओं के बयान दिखाता हूं। मौलाना महमूद मदनी और मौलाना अरशद मदनी, ये दोनों वो नाम हैं जो जब जब मंच शुरू होता है, जब जब जनसभा होती है तो देश में अमन चैन विकास की बातें करते हैं, देश में हिंदू मुस्लिम की बातें करते हैं, भाईचारा बढ़ाने की बात करते हैं, मोहब्बत की बात करते हैं, गंगा जमुना तहजीब की बात करते हैं। इन ये अब तक आइडियल मानते थे सेकुलर रहनुमा जमीयत के हर जलसे में जो शामिल होकर आरएसएस और बीजेपी की धज्जियां उड़ाने वाले कांग्रेस नेता प्रमोद कृष्णम आचार्य अब उन्हीं में ढल गए हैं। अब तक जो इन लोगों के साथ दिख-, दिखते थे, महमूद मदनी और अरशद मदनी के साथ कांग्रेस नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम जो उनके साथ मंच पर नजर आते थे, जो इंसानियत की बात करते थे, भाईचारे की बात करते थे, वो अब क्या कह रहे हैं ये आप सुनिए। ताजमहल और कुतुब मीनार हिंदुओं को सौंप देना चाहिए, उनकी आस्था का प्रतीक है, उनकी आस्थाओं का सम्मान करना चाहिए। मैं पूछना चाहता हूं कि क्या ये अब उनका नहीं है? अगर ऐसे ही मुद्दे बढ़ते रहे तो आगे आगे क्या ये सब बढ़ जाएंगे? लाल किले में सिर्फ मुस्लिम जाएंगे, ताजमहल को जो तेजो महल कहा जा रहा है उसमें सिर्फ हिंदू जाएंगे? सोचने वाली बात है। और ये जो नेता आजकल कर रहे हैं इनको बड़ा ध्यान देने की जरूरत है और हर नागरिक को ये समझने की जरूरत है कि आखिर हमें दिखा क्या रहे हैं, आखिर ये हमें किस ओर ले जा रहे हैं, किस ओर धकेल रहे हैं, ये हमें किस चीज के नाम पर बांट रहे हैं। Twiter पर एक मध्य प्रदेश के युवा ने, एक पुरुष ने सिर्फ एक लीची शेयर की और उसके बाद उस पर एक्शन लेते हुए उसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। पुलिस कितने बड़े एक्शन में है यह आप देख सकते हैं कि कितनी जल्दी कार्रवाई करती है ऐसे संवेदनशील मामलों में। लेकिन जब बड़ी-बड़ी घटनाएं हो जाती हैं तो पुलिस पता नहीं कहां चली जाती है, वो सिर्फ अपनी जांच करती रह जाती है और मिलता कुछ नहीं है, सिर्फ कार्रवाई के नाम पे टाइम गुजरता रहता है। तो जरूरत है ऐसे मुद्दों से संभल के रहने की। जरा देखिए, आप देश के नागरिक हैं और देश के नागरिक होने की आपकी जिम्मेदारी बनती है कि हमारा देश किस ओर बढ़ रहा है, हमारा देश कैसे तरक्की करेगा, क्या हमारा देश ऐसे मुद्दों से तरक्की करेगा।
बीते दिन कर्नाटक में बजरंग दल ट्रेनिंग दे रहा है युवाओं को, किसकी आत्मरक्षा के नाम पे उनसे एयरगन चलवाई जा रही है, फायरिंग करवाई जा रही है, धारदार हथियार। ये देख सकते हैं आप कि आखिर देश को किस ओर बढ़ाना चाहते हैं, कि देश के युवा को पढ़े, उन्हें पढ़ने लिखने की नसीहत देना चाहते हैं या फिर उनके हाथों में हथियार थमाने चाहते हैं। ये मस्जिद, ये मंदिर का मामला अब ना जाने कितना आगे बढ़ेगा, कितनी खुदाइयां होंगी और ना जाने अब कितने शिवलिंग मिलेंगे। लेकिन ये तय आपको करना है कि आप आखिर क्या सोचते हैं, आप किस में पढ़ना चाहते हैं, आप अपने देश को कहां ले जाना चाहते हैं। देश में तमाम मुद्दे हैं जो आपसे छुपाए जा रहे हैं, असल समस्याओं से आपको बेखबर किया जा रहा है, आपके सामने लाया ही नहीं जा रहा है। तमाम मीडिया चैनल अपने एजेंडे को चला रहे हैं और आपका टाइम बर्बाद कर रहे हैं। इसीलिए आप टीवी अखबार को देखना बंद कीजिए जो अपने एजेंडे पर काम करते हैं। वो वो दिखाते हैं जो आप देखना चाहते हैं, वो वो नहीं दिखाते जो आपसे छुपाया जाता रहा है, वो वो नहीं दिखाते जिनसे आप जागरूक हो, जो आपकी असल समस्या है, जिनसे आपको लेना देना है, बल्कि वो आपको ये दिखाते हैं जिनसे आपके दिमाग को बरगलाया जा सकता है, आपको भटकाया जा रहा है। तो बस यही गुजारिश है कि आप इन मुद्दों पर अपनी क्या राय रखते हैं हमें ज़रूर बताएं और जो भी प्रतिक्रिया हो वो कमेंट में ज़रूर दें। नमस्कार।